अगर हमारे घर में किसी के भी नाम से घरेलू LPG Gas कनेक्शन है तो ये वीडियो आपके काम आने वाला है, क्योंकि अगर घरेलू LPG Gas कनेक्शन है तो सभी घरेलू LPG Gas कनेक्शन धारक, चाहे वो महिला हो या फिर पुरुष हो, उनकी EKYC की जाएगी, ताकि प्रधानमंत्री Ujjwala Yojana के अंतर्गत सभी परिवारों को चार सौ पचास रुपए में रसोई गैस सिलेंडर मिल सके। साथ ही जिनको सब्सिडी नहीं मिल रही है उनकी भी सब्सिडी है वो शुरू की जा सके। सभी गैस कनेक्शन धारकों के लिए EKYC जरूरी है, चाहे हमारे घर में किसी भी कंपनी का गैस कनेक्शन हो, चाहे वो भारत गैस हो, एचपी हो या फिर इंडियन, किसी भी कंपनी का अगर गैस कनेक्शन है तो अब EKYC की जाएगी। और बिना EKYC के हमारा गैस कनेक्शन है वो बंद भी हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे गैस कनेक्शन धारक हैं जो जीवित नहीं है लेकिन उनके नाम से गैस कनेक्शन है। तो अब जिनके भी नाम से गैस कनेक्शन है उनकी EKYC की जाएगी। आपके परिवार के पास एचपी, इंडियन, भारत गैस, इनमें से किस कंपनी का गैस कनेक्शन है उस कंपनी का नाम कमेंट बॉक्स में जल्दी से टाइप करें। घरेलू गैस कनेक्शन धारक अपना EKYC कैसे करवाएंगे तो दो तरीके हैं। आप घर बैठे अपने मोबाइल से EKYC कर सकते हैं। दूसरा, आपने जहां से भी जिस भी डिस्ट्रीब्यूटर से गैस कनेक्शन लिया है वहां पर जाकर आप EKYC करवा सकते हैं। अगर आप घर बैठे अपने मोबाइल से EKYC करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर के पास नहीं जाना चाहते हैं, अगर आप घर बैठे अपने मोबाइल से घरेलू गैस कनेक्शन धारक की EKYC करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें एक ऐप डाउनलोड करना होगा। गूगल प्ले स्टोर में सर्च कीजिए Hello BPCL, यानी कि भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड का ये ऑफिशियल ऐप है। इसे आपको सबसे पहले डाउनलोड करना है, उसके बाद में इंस्टॉल कर लेना है। तो सबसे पहले हम इस Hello BPCL को इंस्टॉल करेंगे। उसके बाद में हमें एक और ऐप को इंस्टॉल करना होगा, आधार फेस आरडी, यानी कि ये भी ऑफिशियल ऐप है यूआईडीएआई का। तो हमें घरेलू गैस कनेक्शन धारक की EKYC करने के लिए केवल दो ऐप डाउनलोड करना है, आधार फेस आरडी और Hello BPCL. ये दोनों ऐप डाउनलोड कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद में अब हमें Hello BPCL का ऑफिशियल ऐप है उसे ओपन कर लेना है। जैसे हम ओपन करेंगे तो भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड का ये ऑफिशियल ऐप इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें कई ऑप्शन मिलेंगे, यानी कि हम इस ऐप की मदद से सिलेंडर अगर हमने रिफिल के लिए ऑर्डर किया है तो उस ऑर्डर को ट्रैक कर सकते हैं। इस ऐप की मदद से हम क्यूआर स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं और इस Hello BPCL App से हम EKYC भी करेंगे। तो हमें गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देना है। जैसे हम गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे तो हमें मोबाइल नंबर टाइप करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर हमें मोबाइल नंबर टाइप कर देना है। जो मोबाइल नंबर हमारे गैस कनेक्शन में जुड़े हुए हैं वही मोबाइल नंबर हम टाइप करेंगे। उसके बाद में कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। तो जैसे हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो जो हमने यहाँ पर मोबाइल नंबर टाइप किया है उस मोबाइल नंबर पर छह नंबरों के ओटीपी आएंगे। ओटीपी यहाँ पर हमें टाइप कर देना है। उसके बाद में रिसीव्ड इंफॉर्मेशन, व्हाट्सएप, एसएमएस, इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे।
उसके बाद में by signing up I accept the BPCL terms and service इसे सेलेक्ट करेंगे और क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही दोस्तों हम क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पर मिलेगा you have been successfully enrolled, यानी कि हमारा इनरोल्ड हो चुका है और हमारी यूजर आईडी है वो हमारे मोबाइल नंबर ही होंगे। तो हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है। अब हमें कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो हमसे एम पिन के लिए पूछा जाएगा, यानी कि ये हम जब भी इस ऐप पर लॉगिन होंगे तो ये हमारे इस ऐप के पासवर्ड है, एम पिन यहाँ पर एक टाइप करना है। उदाहरण के तौर पर एक दो तीन चार न्यू एम पिन में टाइप करेंगे, उसके बाद में कंफर्म एम पिन में एक दो तीन चार टाइप करेंगे। इस तरह से जो भी नंबर आपको याद रहते हैं वो चार नंबर यहाँ पर टाइप कर देना है। एम पिन टाइप करने के बाद में सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो एम पिन सेट सक्सेसफुली, यानी कि हमारा यूजर आईडी बन चुका है, एम पिन सक्सेसफुली सेट हो चुका है। अब हमें डन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम डन पर क्लिक करेंगे तो हमसे फिर से एम पिन नंबर पूछे जाएंगे, यानी कि अभी जो हमने एम पिन सेट किया है वही नंबर हमें यहाँ पर टाइप कर देना है। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए अगर हमने एक दो तीन चार सेट किया है तो हम एक दो तीन चार टाइप करेंगे, और अगर हम एम पिन फॉरगेट करना चाहते हैं तो फॉरगेट एम पिन पर क्लिक करके हम फॉरगेट भी कर सकते हैं। जैसे हम एम पिन टाइप करेंगे तो इस तरह से भारत पेट्रोलियम का ऑफिशियल जो ऐप है उसमें लॉगिन हो जाएंगे और इस तरह से होम पेज डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें मिलता है कि आपका जो करंट प्राइस है सिलेंडर का वो कितने रुपए यहाँ पर आपको मिल जाएगा। वर्तमान में नौ सौ पैंतीस रुपए लिए जा रहे हैं। तो आप जब भी सिलेंडर रिफिल करवाएं तो उस समय आपको नौ सौ पैंतीस रुपए का ही पेमेंट करना है। तो अभी तक हमारा है वो रजिस्ट्रेशन हुआ है। अब हम आपको बताते हैं कि रजिस्ट्रेशन होने के बाद में EKYC कैसे की जाती है। यहाँ पर मिलता है यूआर प्रोग्राम, उसके सामने यहाँ पर एक एरो का बटन दिया गया है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में हमें सेलेक्ट लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि आप किस भाषा में EKYC करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर इंग्लिश ही सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद में सबमिट करते हैं। सबमिट करने के बाद में जिसके भी नाम से घरेलू गैस कनेक्शन है उसकी डिटेल इस तरह से आ जाएगी। यहाँ पर सबसे पहले गैस कनेक्शन धारक का नाम मिलेगा, उसके बाद में कंज्यूमर आईडी मिलेगी, यहाँ से आप सिलेंडर बुक भी कर सकते हैं। डिस्ट्रीब्यूटर का पूरा एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर मिलेंगे। उसके बाद में यहाँ पर मिलता है EKYC, यानी कि हमारा जो घरेलू गैस कनेक्शन है उसकी EKYC यहाँ से की जाएगी। EKYC करने का बहुत ही आसान तरीका है। EKYC करने का मकसद ये है कि आपका गैस कनेक्शन में आधार कार्ड को जोड़ना है। आपको जब भी गैस कनेक्शन की सब्सिडी मिले या फिर चार सौ पचास रुपये में जो LPG सिलेंडर दिया जाएगा उसके बाकी के रुपए की जो सब्सिडी दी जाएगी वो आधार कार्ड से जुड़े हुए बैंक खाते में दी जाएगी। तो हमें क्लिक कर देना है कंप्लीट EKYC. जैसे हम कंप्लीट EKYC पर क्लिक करेंगे तो हमारे जो घरेलू गैस कनेक्शन में मोबाइल नंबर जुड़े हैं उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर टाइप करना है और वेरीफाई कर देना है। तो जैसे हम वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर मिलता है ओटीपी वैलिडेटेड सक्सेसफुली, यानी कि हमारा ओटीपी है वो वैलिडेट हो चुका है सक्सेसफुली। अब हमें प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी हमें by clicking the check box इसे सेलेक्ट कर लेना है। ये टर्म्स और कंडीशन दिए गए हैं। उसके बाद में हमें कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो हमने जो प्ले स्टोर से आधार फेस आरडी का ऐप इंस्टॉल किया था वो ऐप है वो ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा और हमारी जो आधार कार्ड से फेस को मैच किया जाएगा, यानी कि हमारे आधार कार्ड में जो फेस है उसी को मैच करके यहाँ पर EKYC की जाएगी। यहाँ पर जिसके भी नाम से गैस कनेक्शन है उसका फेस है वो कैप्चर करना है, यानी कि कैमरे के सामने उनकी एक फ़ोटो लेनी है। फोटो ऑटोमेटिक आएगी। फोटो लेने का जो तरीका होगा वो तरीका इस तरह का होना चाहिए, कैमरे के सामने पूरा चेहरा है वो इस तरह से आना चाहिए, साथ ही कैमरे के सामने है वो आंखें खुली हुई होनी चाहिए। उसके बाद में I am aware इसे सेलेक्ट करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो जिसके भी नाम से घरेलू गैस कनेक्शन है उसकी अब हमें फोटो खींचना है और फोटो ऑटोमेटिक ली जाएगी, हमें किसी भी बटन पर क्लिक नहीं करना होता है। और गैस कनेक्शन धारक का फेस कैप्चर करते समय जो पीछे का बैकग्राउंड है वो व्हाइट होना चाहिए, सफेद होना चाहिए। तो I am aware of this, do not show me again इसे सेलेक्ट करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो कैमरा ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा और जिसके भी नाम से घरेलू गैस कनेक्शन है उसको कैमरे के सामने खड़ा कर देना है और कैमरे में देखने के लिए कह देना है। तो यहाँ पर ऑटोमेटिक है वो फोटो कैप्चर की जाएगी। जैसे ही फोटो कैप्चर की जाएगी तो इस तरह से हमारी EKYC है वो सक्सेसफुली हो जाएगी। और जैसे ही हमारी EKYC सक्सेसफुल हो जाएगी तो यहाँ पर हमें मिलेगा successfully updated status as EKYC successful, यानी कि हमारी EKYC है वो सक्सेसफुल हो चुकी है। तो आप घर बैठे अपने मोबाइल से माई बीपीसीएल और साथ ही यहाँ पर आधार फेस आरडी दो ऐप डाउनलोड कर लेना है गूगल प्ले स्टोर से, और इस तरह से आप घर बैठे अपने घरेलू गैस कनेक्शन धारक की EKYC कर सकते हैं। या फिर आपने जहां से भी गैस कनेक्शन लिया है उस डिस्ट्रीब्यूटर के पास फिंगर स्कैन करके EKYC कर सकते हैं। और यहां पर इस ऐप में EKYC कंप्लीट का स्टेटस है वो 24 घंटे में या फिर 48 घंटे में अपडेट हो जाएगा। दोस्तों घरेलू गैस कनेक्शन धारक की EKYC करना जरूरी है, अन्यथा हमारा घरेलू गैस कनेक्शन का कार्ड है वो बंद भी हो सकता है। साथियों हमने आपको बताया कि घरेलू LPG गैस कनेक्शन धारक की EKYC करवाना जरूरी है। आप घर बैठे किस तरह से अपने मोबाइल से गैस कनेक्शन धारक की EKYC कर सकते हैं। उम्मीद है जानकारी अच्छी लगी। मिलेंगे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। सभी साथियों का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।